दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel education point में। तो आज हमारी साइंस से संबंधित तीसरी महत्वपूर्ण क्लास होने वाली है, जिसमें हम लगभग 50 से ज़्यादा वन लाइनर क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं क्लास को और देखते हैं अपने पहले टॉपिक को। तो नया टॉपिक है आपका प्राणी विज्ञान। प्राणी विज्ञान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में देखेंगे। तो पहला पॉइंट है, जंतुओं और उनके क्रियाकलापों का अध्ययन किया जाता है। तो किसमें किया जाता है? प्राणी विज्ञान में किया जाता है जंतुओं और उनके क्रियाकलापों का अध्ययन। दूसरा पॉइंट, केचुआ किस संघ का प्राणी है? तो संघ एनालिडा का प्राणी है आपकी केचुआ। ठीक है। तीसरा पॉइंट, समुद्री घोड़ा किस संघ का प्राणी है? तो संघ कोर्डेटा का प्राणी है आपके समुद्री घोड़ा। दोनों ध्यान रखना आपको, केचुआ तो एनालिडा में है और समुद्री घोड़ा आपके संघ कोर्डेटा में है। और सबसे चौथा पॉइंट है, सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? तो सबसे छोटा पक्षी है हमिंग बर्ड। पांचवा पॉइंट, सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा है? तो शुतुरमुर्ग जो है वह सबसे बड़ा जीवित पक्षी है। छठा पॉइंट, स्तनधारी वर्ग में सबसे ज़्यादा तापमान होता है। तो स्तनधारी वर्ग में सबसे ज़्यादा तापमान होता है बकरी में, कितना होता है? उनचालीस डिग्री सेल्सियस। ठीक है, तो आगे बात करते हैं सातवें पॉइंट की। तो सातवां पॉइंट है हमारा, सातवां पॉइंट, स्तनधारी वर्ग कितने उपवर्गों में बटा हुआ है? तो स्तनधारी वर्ग आपके तीन उपवर्गों में बटा है। कौन कौन से? प्रोटोथीरिया, यूथीरिया और मेटाथीरिया। इन तीनों के बारे में हम आगे देखेंगे। तो ध्यान रखना है कि प्रोटोथीरिया जो अंडे देते हैं, यूथीरिया जो विकसित शिशु को जन्म देते हैं और मेटाथीरिया जो अविकसित शिशु को जन्म देते हैं। ठीक है, तीनों के बारे में ध्यान रखना है कि स्तनधारी वर्ग को कितने उपवर्गों में बांटा गया, तो तीन उपवर्गों में। आठवां पॉइंट, विश्व की एकमात्र जहरीली छिपकली कौन सी है? तो हिलोडर्मा जो है वह आपके विश्व की एकमात्र जहरीली छिपकली है। नौवां पॉइंट, केंचुए में हृदय होता है, तो केंचुए में हृदय होता है चार कोष्ठीय। दसवां पॉइंट, आर्थ्रोपोडा संघ की देह गुहा होती है, तो आर्थ्रोपोडा संघ की जो देह गुहा क्या होती है? हिमोसील। ठीक है, ग्यारहवां पॉइंट, कॉकरोच में हृदय कितने कक्ष होते हैं? तो तेरह कक्ष होते हैं कॉकरोच में हृदय के। जबकि के केंचुए में हृदय होता है चार कोष्ठीय। बारहवां पॉइंट, अंडे देने वाले स्तनधारी होते हैं। तो अंडे देने वाले स्तनधारी को क्या कहते हैं? प्रोटोथीरिया। और प्रोटोथीरिया का एक उदाहरण है आपके प्लेटिपस। ठीक है, तेरहवा पॉइंट, अपरिपक्व बच्चे को जन्म देने वाले मेटाथीरिया, और इसका उदाहरण है कंगारू, जो कि एक अपरिपक्व बच्चे को जन्म देता है। तो अभी तीन स्तनधारी के जो उपवर्ग हैं उनमें से प्रोटोथीरिया में अंडे देने वाले, मेटाथीरिया में अविकसित बच्चे को जन्म देने वाले, और आगे देखेंगे यूथीरिया जिसमें हम विकसित बच्चे को जन्म देने वाले होते हैं। अगला पॉइंट, चौदहवां पॉइंट, पूर्ण विकसित शिशु को जन्म देते हैं तो यूथीरिया, जैसे कि मनुष्य। ठीक है, ध्यान रखना है, एक तो है प्रोटोथीरिया, एक है मेटाथीरिया स्तनधारी वर्ग में, और एक है यूथीरिया। पंद्रहवा पॉइंट, मानव में मांसपेशियों की संख्या कितनी होती है? तो छह सौ उनचालीस। ठीक है, मानव में मांसपेशियों की संख्या छह सौ उनचालीस। सोलहवां पॉइंट, मानव शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी है तो ग्लूटियस मैक्सिमस, जो कि कुल्हा की पेशी है। ठीक है, मानव शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी कौन सी है? तो ग्लूटियस मैक्सिमस, और ये कहाँ पर पाई जाती है? तो कुल्हा में पाई जाती है। सत्तरवां पॉइंट, मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी कौन सी है? तो स्टेपिडियस। दोनों प्रश्नों के बारे में ध्यान रखना है कि मानव शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी है ग्लूटियस मैक्सिमस। क्या है? ग्लूटियस मैक्सिमस। और सत्रहवां है आपके मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी कौन सी है? तो स्टेपिडियस। ठीक है, अट्ठारहवां पॉइंट, मानव रक्त होता है तो तरल संयोजी ऊतक होता है मानव रक्त। ठीक है, और आगे देखते हैं उन्नीसवां पॉइंट, उपकला ऊतक का कार्य होता है तो यह शरीर के अंतरंगों को चोट से बचाता है। बीसवां पॉइंट, संयोजी ऊतक का क्या कार्य होता है? का शरीर के अंगों और अन्य ऊतकों को जोड़ने का कार्य करता है संयोजी ऊतक, और रक्त भी एक तरल संयोजी ऊतक होता है। ठीक है, इक्कीसवां पॉइंट, रुधिर का अध्ययन किया जाता है तो हीमेटोलॉजी में रुधिर का अध्ययन किया जाता है। बाईसवां पॉइंट, एक स्वस्थ व्यक्ति एक बार में कितनी रुधिर दान कर सकता है, कितना रुधिर दान कर सकता है? तो 450 एम एल या एक यूनिट एक बार में दान कर सकता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है कि एक स्वस्थ व्यक्ति एक बार में कितना रुधिर दान कर सकता है, तो साढ़े चार सौ एम एल, चार सौ पचास एम एल या एक यूनिट, इसको साढ़े चार सौ एम एल को एक यूनिट कहा जाता है।
ठीक है, आगे बात करते हैं। तो अगला टॉपिक है आपके जैव विकास और अनुवांशिकी। एक छोटा सा टॉपिक है जिसमें से कई बार परीक्षा में कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं अनुवांशिकी में से। तो एक छोटा सा क्वेश्चन है जिसमें टॉपिक है जिसमें लगभग 20 से 22 वन लाइनर क्वेश्चन के बारे में हम देखेंगे। तो पहला पॉइंट है आपके स्तनी वर्ग के जीवों का विकास हुआ था तो सरीसृपों से हुआ था स्तनी वर्ग के जीवों का विकास। दूसरा पॉइंट है जल स्थलचर जीवों का विकास हुआ था तो मत्स्य वर्ग से। तीसरा पॉइंट पक्षियों का विकास हुआ था तो सरीसृपों से। ध्यान रखना कि एक तो स्तनी वर्ग का और एक पक्षियों का, इन दोनों का विकास हुआ था सरीसृपों से, जबकि जल स्थलचर का विकास हुआ था मत्स्य वर्ग से। ठीक है, चौथा पॉइंट उपार्जित लक्षणों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो टोटोलॉजी। ये उपार्जित लक्षणों के अध्ययन को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? टोटोलॉजी। पांचवा पॉइंट, सर्वप्रथम प्रकाश संश्लेषी जीव कौन से थे? साइनोबैक्टीरिया। ध्यान रखना उपार्जित लक्षणों का अध्ययन टोटोलॉजी और प्रथम प्रकाश संश्लेषी जीव था साइनोबैक्टीरिया। और स्तनी वर्ग और पक्षी वर्ग, इन दोनों का विकास तो हुआ था सरीसृपों से, जबकि जल स्थलचर का विकास हुआ था आपके मत्स्य वर्ग से। नेक्स्ट बात करते हैं छठे पॉइंट की। उत्परिवर्तन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो ह्यूगो डी व्रीज ने इसका प्रतिपादन किया था। वह लक्षण जो पीढ़ी दर पीढ़ी संचरित होते हैं कहलाते हैं आनुवांशिक लक्षण। ठीक है, वह लक्षण जो पीढ़ी दर पीढ़ी संचरित होते हैं आनुवांशिक लक्षण कहलाते हैं। आठवां पॉइंट, आनुवांशिकी के बारे में सर्वप्रथम जानकारी दी थी तो ग्रेगर जॉन मेंडल ने आनुवांशिकी के बारे में सर्वप्रथम जानकारी दी थी। नौवां पॉइंट, आनुवांशिकी का पिता किसे कहते हैं? तो ग्रेगर जॉन मेंडल को आनुवांशिकी का पिता कहा जाता है। दसवां पॉइंट, मेंडल ने अपने प्रयोग हेतु चुनाव किया था तो मटर के पौधे का चुनाव किया था। ग्यारहवां पॉइंट, आनुवांशिकी की इकाई है क्या? यहाँ पे आनुवांशिकी की इकाई क्या है? जीन। बारहवां, जीन कहाँ पर पाए जाते हैं? तो जीन गुणसूत्रों पर पाए जाते हैं। ठीक है, आगे बात करते हैं तेरहवें पॉइंट की। सर्वप्रथम प्रयोगशाला में जीन संश्लेषण करने वाले वैज्ञानिक कौन थे? तो प्रयोगशाला में जीन का संश्लेषण करने वाले वैज्ञानिक थे डॉक्टर हरगोविंद खुराना। इन्होंने जीन का संश्लेषण किया था प्रयोगशाला में। चौदहवां पॉइंट, एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो विडल और रेटम ने। पंद्रहवा पॉइंट, मानव में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो छियालीस या तेईस जोड़ी। सोलहवा पॉइंट, मानव में गुणसूत्र का सम्मिश्रण होता है तो मादा में मादा में गुणसूत्र होता है एक्स एक्स और वाई एक्स वाई होता है नर में गुणसूत्र। इसीलिए लड़की या लड़का होने के लिए कौन जिम्मेदार होता है? पिता या नर। अठारहवा पॉइंट, जीन का वर्तमान नाम देने वाले वैज्ञानिक थे तो जोहानसन। जोहानसन ने जीन का वर्तमान वर्तमान नाम दिया था। नेक्स्ट बात करते हैं उन्नीसवां पॉइंट, माता पिता के गुणों का अपनी संतति में स्थानांतरण किसके द्वारा होता है? गुणसूत्र द्वारा। बीसवां पॉइंट, बच्चों के लिंग निर्धारण के लिए उत्तरदायी क्रोमोसोम है पिता का क्रोमोसोम। इक्कीसवां पॉइंट, वर्णांधता से ग्रसित व्यक्ति कौन से रंगों में अंतर नहीं कर पाता है? तो वर्णांधता से ग्रसित व्यक्ति लाल और हरे रंग में विभेद नहीं कर पाता है। बाईसवां पॉइंट, एक सामान्य मनुष्य के शुक्राणु में ऑटोसोम की संख्या कितनी होती है? बाईस जोड़ी। बाईस जोड़ी ऑटोसोम्स होते हैं और एक जोड़ी लिंग गुणसूत्र होते हैं जो कि संख्या में दो होते हैं, और ऑटोसोम्स की संख्या होती है चौवालीस, छियालीस गुणसूत्रों में से, जो कि बाईस जोड़ों के रूप में पाए जाते हैं। तेईसवां पॉइंट, लाल हरा वर्णांधता होने का कारण है तो एक्स गुणसूत्रों की वंशागति इसका प्रमुख कारण है। चौबीसवां पॉइंट, हीमोफीलिया में क्या होता है? रक्त का थक्का नहीं बन पाता है, लगातार रक्त स्राव होने से व्यक्ति की मृत्यु हो सकती है। पच्चीसवां पॉइंट, गुणसूत्र में पाए जाने वाले अनुवांशिक पदार्थ को क्या कहते हैं? तो जीन कहा जाता है। ठीक है, आगे बात करते हैं एक नया और छोटा सा टॉपिक है आपके प्रदूषण। प्रदूषण के बारे में पहला पॉइंट, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में। दूसरा पॉइंट, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ पर स्थित है? भोपाल। तीसरा पॉइंट, तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को जो भोपाल गैस त्रासदी थी उसका कारण क्या था? Methyl isocyanate. चौथा पॉइंट, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून को। पांचवा पॉइंट, कितने डेसिबल से अधिक होने पर ध्वनि प्रदूषण होती है? तो अट्ठासी अस्सी डेसिबल से अधिक ध्वनि होने पर ध्वनि प्रदूषित ध्वनि मानी जाती है। कुछ पॉइंट और देख लेते हैं और फिर आज की क्लास को हम यहीं पर समाप्त करेंगे।
छठा पॉइंट, हानिकारक प्रदूषित गैस है तो कार्बन मोनोऑक्साइड। सातवां सबसे हानिकारक है ये, ठीक है। अम्लीय वर्षा का कारण क्या है? सल्फर डाइऑक्साइड SO2 और NO2 नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। आठवां है विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है 16 सितंबर के दिन। नौवां पॉइंट, जल प्रदूषण जल में किसकी कमी के कारण होता है? तो ऑक्सीजन की कमी के कारण जल प्रदूषण होता है जल में। दसवां पॉइंट, जेट प्लेन के धुएं से होने वाले प्रदूषण किस श्रेणी में आता है? तो एरोसोल श्रेणी में आता है। तो दोस्तों आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। नेक्स्ट मिलते हैं हम अगली क्लास में। इससे पहले अगर आप वीडियो पर नए हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर जरूर करें। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।